दोस्तों बात करें तो अभी स्मार्ट वॉचेस के साथ आपको क्या प्रॉब्लम देखने को मिलती है? मतलब आप इसे ऐसे समझ सकते हैं कि स्मार्ट वॉचेस तो आपको अच्छी देखने को मिल जाती है android साइड में, लेकिन उसके अंदर सॉफ्टवेयर इतना अच्छा देखने को नहीं मिलता, कमी रह जाती है, कोई ना कोई प्रॉब्लम आ जाती है और वो स्मार्ट वाले फीचर नहीं आ पाते। मतलब ऐसा समझ सकते हो कि हार्डवेयर तो अच्छा है लेकिन सॉफ्टवेयर की कमी होने के कारण एक स्मार्ट बैंड का थोड़ा सा महंगा वर्जन रूप बनकर रह गया है यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे Samsung और Google ने इस चीज़ को यहाँ पे बदल दिया। इस साल Google I ओ में Samsung और Google ने अनाउंस किया था कि वो यहाँ पे पार्टनर कर रहे हैं नेक्स्ट Wear OS के लिए और Samsung जैसी कंपनी के साथ Wear OS को एक नया वर्जन ला कर देंगे, जिससे रहेगा कि Google का जो सॉफ्टवेयर रहता है वो यहाँ पे आ जाएगा और Samsung जो प्रीमियम हार्डवेयर बनाती है ना वो यहाँ पे रहेगा, यानी कि हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का बेस्ट कॉम्बिनेशन। और लग रहा है कि ये बात यहाँ पे सच हो गई है क्योंकि जो Galaxy Watch 4 है ना यहाँ पे, इसके अंदर बेस्ट पॉसिबल आपको हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर देखने को मिल रहा है, जिससे ये रहेगा कि Android साइड में अगर किसी को कोई प्रॉपर और Best smartwatch लेनी है ना वो यही हो जाती है, क्योंकि Smartwatch के साथ अभी प्रॉब्लम है कि सॉफ्टवेयर में अलग कर जाती है, लेकिन लग रहा है कि Samsung Google मिलके ये पूरी चीज़ को यहाँ पे बदलने वाले हैं। चलिए इस वीडियो के अंदर बात करते हैं Galaxy Watch 4 के बारे में। इसको कुछ दिन से यहाँ पे यूज कर रहा हूँ, अपने एक्सपीरियंस भी बताऊंगा और बताऊंगा कि किस तरीके से गेम चेंजर वाली जो चीज़ है वो यहाँ पे साबित हो सकती है। तो वीडियो अगर आप लोग को पसंद है तो लाइक कर देना, चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर देना। तो सबसे पहले बात करने वाला हूँ कि यहाँ पे आपको Google की सर्विसेज देखने को मिलती है इसके अंदर, यानी कि एक स्पेशल Wear OS है जो कि Samsung watch के लिए बनाया गया है और इसके ऊपर जो लेयर लगाई गई है वो है One UI Watch 3 की। कहने का मतलब है कि इंटरनली Wear OS है और Wear OS के जितने भी Features होता है वो लेके चलता है। और जो पहले प्रॉब्लम आती थी ना बग्स वगैरह की, यूआई लगी होता था, वो सारी चीज़ यहाँ पे फिक्स करिए। इवन बैटरी लाइफ को भी यहाँ पे इंप्रूव किया है। और सिर्फ इतनी ही बात नहीं, यहाँ पे एक और खास बात है कि इस वॉच के अंदर हम डायरेक्टली जो थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस होती है वो इंस्टॉल कर सकते हैं मोबाइल फोन के थ्रू भी और डायरेक्टली प्ले स्टोर के थ्रू भी, जो कि वॉच के अंदर इस चीज़ का फीचर दे रखा है। वॉच के अंदर अभी स्पॉटिफाई जैसी ऐप अवेलेबल है, उसका यूज आप कर सकते हैं। VLC प्लेयर देखने को मिलता है जिसका यूज आप प्ले पॉज करने के लिए कर सकते हैं, यानी कि ढेर सारी फंक्शनलिटीज ऑलरेडी ऐप्स अवेलेबल है और डेवलपर्स आज के समय में इसके लिए ऐप्स डेवलप कर रहे हैं, जिसका बेनिफिट ये रहेगा कि इसके अंदर फंक्शनलिटीज बढ़ती चली जाएगी और ऐप जो रहती है ना वो नेटिवली वॉच के अंदर इंस्टॉल हो गई। ये काफी अच्छी चीज है। और इसी चीज को इंप्लीमेंट करने के लिए एक अच्छा processor भी यहाँ पे उन्होंने इंप्लीमेंट किया है, जो कि है Exynos W920 चिपसेट। ये एक डुअल कोर चिपसेट है, फाइव एन एम की टेक्नोलॉजी बेस्ड। और by the way five N M का जो processor होता है पहली बार किसी Smartwatch के अंदर आ रहा है, ये काफी सही चीज हो जाती है। इसके साथ ही वन पॉइंट फाइव जी बी की रैम और सिक्सटीन जी बी की इंटरनल स्टोरेज। अब आप पूछ रहे थे रैम स्टोरेज का क्या मतलब, ऐप्स यहाँ पे नेटिवली वॉच के अंदर चलेंगे, ये काफी कमाल का फीचर होगा। इसके साथ ही बात करें तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट वगैरह ले सकते हो तो वो भी वॉच की गैलरी के अंदर सेव होंगे, ऑटोमेटिकली आपके फोन के अंदर भी आ जाएंगे। लेकिन बात यह कि वॉच जो है ना वो इंडिविजुअल बहुत अच्छे तरीके से काम करेगा।
वही बात करें Samsung के इकोसिस्टम के साथ बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। बड्स की ऐप दे रखी है, अगर आप कोई गाना वगैरह सुन रहे हो, बड्स वगैरह कंट्रोल करने, Samsung के गैलेक्सी बड्स 2 अगर नया आया, अगर उनके साथ अगर कोई चीज़ करना चाहते हो तो बहुत अच्छे तरीके से कंपेटेबिलिटी है और बहुत अच्छे तरीके से वहाँ काम करते हैं। इसके साथ ही बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है जो Samsung के फोन होते हैं वो बेटर कनेक्टिविटी, बहुत ही ज्यादा सीमलेसली Samsung के फोन के साथ ये पेयर हो जाता है और Samsung की जो वेरेबल ऐप होती है उसका यूज करके कंट्रोल कर सकते हो और सारी चीजें देख सकते हो और आपकी जो भी हेल्थ मॉनिटरिंग, हेल्थ ट्रैकिंग होगी वो सारी ऑटोमेटिकली ट्रांसलेट हो जाएगी वहां पे। लेकिन बात की है तो ओवरऑल जो इसका बड़ा डिस्प्ले, ओवरऑल जो डिजाइन मिल रहा है वो काफी ज्यादा अच्छा है। चलिए एक बात करते हैं इस वॉच के डिजाइन के बारे में। तो मेरे पास जो एडिशन है फोर्टी फोर एम एम वाला, जहां पे फोर फिफ्टी बाय फोर फिफ्टी की सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, टच टाइप कैपेसिटिव डिस्प्ले है यहाँ पे, और यहाँ पे आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी फीचर देखने को मिलता है और यहाँ पे आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास DX प्लस होता है ना, उसकी प्रोटेक्शन देखने को मिलती है। काफी सही चीज है। बाय द वे इस वॉच का एक छोटा एडिशन भी आता है फोर्टी एम एम वाला, मतलब जो लेडीज होती है, गर्ल्स होती है, उनके लिए बनाया गया है। और वॉच 4 का एक क्लासिक एडिशन भी आता है और क्लासिक एडिशन में एक बड़ा डिफरेंस ये है कि जो सर्कुलर डायल होता है फिजिकल वाला वो क्लासिक वॉच के अंदर मिलता है, जबकि जो वॉच 4 रहती है ना उसके अंदर आपको जो रेगुलर जो स्क्रीन रहती है ना उसकी चारों तरफ जो बेजल मिलती है ना उसका यूज करके आप सिमिलर फंक्शनलिटी को अचीव कर सकते हैं, फिजिकल डायल नहीं है, ये एक बात है। इसके साथ ही हैप्टिक की क्वालिटी काफी अच्छी, कुछ भी अगर आप इंटरेक्ट वगैरह करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छे हाई क्वालिटी हैप्टिक्स देखने को मिलेंगे, ये काफी अच्छा फीचर यहाँ पे दे रखा है। और जो वॉच 4 क्लासिक है वो फोर्टी सिक्स एम एम में आती है और एक फोर्टी टू एम एम में आती है, थोड़ी सी बड़ी होती है टू एम एम यहाँ पे as compare to watch 4। लेकिन बात की तो वॉच 4 क्लासिक भी काफी अच्छी देखने में मिलती है और वॉच 4 भी काफी अच्छी है। और सबसे अच्छी बात है वॉच 4 की यहाँ पे वो वैल्यू फॉर मनी वाली चीज होती है ना उसे यहाँ पे फुलफिल करती है। इसके साथ ही बात करें बैटरी की तो आराम से 2 या 3 दिन तक आराम से इसकी बैटरी चल सकती है। थ्री सिक्सटी वन एम एच की बैटरी फोर्टी फोर एम एम और फोर्टी सिक्स एम एम वाले में, और जो छोटी वॉच आती है ना फोर्टी एम एम, फोर्टी टू एम एम वाली। इसके साथ ही बात करें कनेक्टिविटी में L T E, Bluetooth 5.0, WiFi देखने को मिलता है फाइव गीगाहर्ट्ज वाले के साथ, एन एफ सी चिप देखने को मिलती है, जी पी एस का सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिलता है। तो बात की है तो कनेक्टिविटी में कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। और ऐसे ही बात किया तो फिटनेस के लिए भी जो सेंसर्स होते हैं ना वहां भी कोई भी कमी नहीं छोड़ी गई है। जैसे की बात करते हैं यहाँ पे आपको Samsung के बायोएक्टिव सेंसर्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि ऑप्टिकल हार्ट रेट सेंसर भी है, यहाँ पे इलेक्ट्रिकल हार्ट सेंसर भी है और बायोइलेक्ट्रिकल इंपीडेंस एनालिसिस जिसे हम BIA कहते हैं वो है। कहने का मतलब ये है कि आपकी पूरी जो हेल्थ ट्रैकिंग होती है वो यहाँ पे कर लेगा। इवन एस पी ओ टू भी आपको देखने को मिलता है और जो BIA यहाँ पे दे रखा है वो काफी अच्छा एक फीचर है जिसके अंदर आपकी बॉडी का मास, फैट यानी कि टोटल बॉडी की जो कंपोजिशन होती है उसे यहाँ पे आप देख सकते हो और ये चीज बहुत एक्यूरेटली काम करती है। बात की जाए तो Galaxy Watch 4 सीरीज है ना, यहाँ पे एक स्पेशल फीचर इसको दे रखा है क्योंकि इस टाइप का जो फीचर होता है आपको दूसरी वॉचेस में देखने को नहीं मिलता BIA वाला। ये एक एक्सक्लूसिव फीचर है जो कि हेल्थ ट्रैकिंग वगैरह में काफी ज्यादा हेल्प करता है क्योंकि BIA एक ऐसी चीज है जो किसी और वॉच में नहीं आती। और एक स्पेशलिटी यहाँ पे है BIA की कि इसके लिए बड़ी बड़ी मशीनें रहती है, लेकिन ये इसके जो सेंसर्स होते हैं सारे उन्होंने इस वॉच के अंदर डाल दिए जिससे आप BIA को कैलकुलेट कर सकते हैं। ये भी काफी अच्छी चीज है। इसके साथ ही डेफिनेटली आपको SpO2 देखने को मिलता है, आपका हार्ट रेट सेंसर देखने को मिलता है, यहाँ पे बात की जाए तो अगर आप थोड़े स्ट्रेस में तो स्ट्रेस को भी यहाँ पे मेजर वगैरह किया जा सकता है। इसके साथ ही बात की जाए तो स्लीप ट्रैकिंग बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे काम करती है। कैलोरी डिटेक्शन जो वॉक करते स्टेप काउंटर होता है, बिल्कुल ही परफेक्ट है यहाँ पे। और एक खास चीज़ है यहाँ पे, वो है स्नोरिंग डिटेक्शन कि रात को कोई अगर सो रहा है वॉच पहन के तो रात में आप कितने खराटे मारते हो, उस तक को यहाँ पे आप ट्रैक कर सकते हो। मतलब कहने का मतलब है कि हेल्थ ट्रैकिंग में जितनी सारी चीज़ें ये लोग यहाँ पे डाल सकते तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे डाल दी हैं और एक perfect health related smart watch यहाँ पे उन्होंने डेवलप करी है। और अच्छी चीज़ है कि सारी की सारी जो चीज़ें रहती है ना वॉच के अंदर भी आप व्यू कर सकते हो और डिटेल में आप अपनी मोबाइल फोन की एप्लीकेशन में भी व्यू कर सकते हो। तो ये कुछ अच्छी चीज़ है। इसके साथ ही बात करें डिज़ाइन की, तो यहाँ पे आपको एक सिंपल सा डिज़ाइन देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको अलग अलग तरह के बैंड ऑप्शन देखने को मिलते हैं। वॉच फेसेस बहुत सारे आप कस्टमाइज कर सकते हैं, कस्टमाइजेशन की बहुत अच्छी चीज़ें हैं। Wear OS तो देखने को मिल रहा है, लेकिन One UI के जो चेंजेस होते हैं वो सारी चीज़ें हैं। यहाँ तक की बात की जाए तो इससे आप कॉल वगैरह अटेंड कर सकते हैं, कॉल वगैरह प्लेस कर सकते हैं। इसके साथ ही अपनी जो पूरी फोन बुक रहती है उसको यहाँ पे वॉच के ऊपर एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पे वॉच के अंदर छोटे मोटे रिप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सिंपल सा कीबोर्ड देखने को मिल जाएगा। कहने का मतलब कि कस्टमाइजेशन भी काफ़ी अच्छी है, बिल्ड क्वालिटी भी यहाँ पे काफ़ी अच्छी और एक प्रीमियम चीज़ देखने को मिलती है। और यहाँ पे आपको प्रॉपर आईपी रेटिंग और जो 5 ATM की जो रेजिस्टेंस होती है वो भी, और जो मिलिट्री ग्रेड की जो प्रोटेक्शन होती है वो भी। कहने का मतलब है कि ओवरऑल ड्यूरेबिलिटी बिल्ड वाइज काफी अच्छी चीज़ है और सॉफ्टवेयर को यहाँ पे अच्छे तरीके से इंप्लीमेंट किया गया कि आप इसका अच्छे तरीके से यहाँ पे बेनिफिट उठा सकते हैं। तो बात करें तो ये सारी चीजें हो जाती है वॉच के बारे में। चलिए बात करते हैं इसके प्रोज और कॉन्स के बारे में। तो जो प्रोज जो सबसे अच्छा लगा वो ओवरऑल इसकी परफॉर्मेंस है और जो सॉफ्टवेयर का जो इंटीग्रेशन है वो, प्लस जो हेल्थ रिलेटेड सेंसर्स मिल रहे हैं वो। कहने का मतलब है कि प्रोज में तो सबसे बड़ी चीज़ है कि Android साइड में जो Best smartwatch लेना चाहते हैं वो यही हो जाती है, क्योंकि यहाँ पे Google और Samsung दोनों ने मिलकर काम किया। Samsung ने अपना परफेक्ट हार्डवेयर लिया, उसे यहाँ पे इंटीग्रेट किया है, और जो Google का जो सॉफ्टवेयर होता है उसे भी यहाँ पे जैसे फंक्शनलिटीज होती है वो यहाँ पे इंप्रूव की जा सके। कॉन्स वगैरह बात करें तो एज सच मेरे को मिला नहीं कोई, लेकिन बात यह कि ईसीजी जो है वो अभी इस वॉच के अंदर अवेलेबल नहीं है, लेकिन हो सकता है फ्यूचर में अपडेट वगैरह से इस चीज़ को यहाँ पे इनेबल कर दें, क्योंकि बात यह तो ये लोग यहाँ पे थोड़ा काम कर रहे हो, कई बार ये डिवाइस स्पेसिफिक या रीजन स्पेसिफिक चीज़ होती है, तो देखने वाली बात होगी जो ईसीजी रहता है वो यहाँ पे India में आता है कब आता है, वो एक देखने वाली बात होगी। तो ओवरऑल वर्डिक्ट ये कि कहने का मतलब यह कि अगर आप एक परफेक्ट Smartwatch लेना चाहते हैं जिसके अंदर Features की कोई कमी नहीं हो, एक क्वालिटी प्रोडक्ट देखने को ले, हार्डवेयर भी अच्छा रहे लेकिन सॉफ्टवेयर भी अच्छा रहे, तो सबसे अच्छा मार्केट में ऑप्शन यही है इस समय। Galaxy Watch 4 सच में काफी एक अच्छी चीज हो जाती है यहाँ पे, और जो नया जो Wear OS यहाँ पे जो इंप्लीमेंट किया Google ने वो भी काफी अच्छा है, जो कि पिछले सारे वर्जन से काफी ज्यादा बेटर है। और Google खुद चाहती है कि Smartwatch वाली कैटेगरी में हम वो खुद किसी ना किसी तरीके से एंट्री करें, और Samsung के साथ मिलके एक परफेक्ट हार्डवेयर को एक परफेक्ट सॉफ्टवेयर जो मिला है ना, ये काफ़ी एक अच्छी चीज़ है। तो डेफिनेटली अगर आप इसको लेना चाहते हो तो मतलब लिस्ट में आपकी प्रायोरिटी पे सबसे ऊपर होनी चाहिए, क्योंकि इस वॉच का अभी तक कोई कॉम्पिटिशन मार्केट में अवेलेबल नहीं है android साइड में। अगर हम इसकी कीमत वगैरह के बारे में बात करें तो Watch 4 है मेरे पास, ये बेसिक एडिशन है, ये ट्वेंटी थ्री ट्रिपल नाइन से इसकी स्टार्टिंग हो जाती है। अब बात किया तो चौबीस हज़ार का है, मैं कहूँगा कि चौबीस हज़ार के हिसाब से तो वैल्यू फॉर मनी है। Watch 4 Classic है वो थर्टी वन ट्रिपल नाइन की आती है, पर अगर आपका बजट अलाउ कर सकता है तो वो भी ठीक ऑप्शन है। लेकिन मैं कहूँगा कि Watch 4 twenty three triple nine में एक वैल्यू फॉर मनी है, प्लस बैंक ऑफर और काफ़ी सारे ऑफर्स वगैरह मिलके अगर एक अच्छी डील मिल जाए ना यहाँ पे तो वो काफ़ी एक अच्छी डील बना देता है। लेकिन बात यह कि मार्केट में जो कमी छूट गई थी ना एक अच्छी android की स्मार्ट वॉचेस की, क्योंकि अभी क्या हो रहा था कि जितनी भी वॉचेस वो सब एक स्मार्ट बैंड का एक एडवांस वर्जन बन के रह गई हैं, ये अब इस चीज़ को सॉल्व कर दिया और आपको एक परफेक्ट Smartwatch यहाँ देखने को मिल रही है। तो दोस्तों ये सारी बातें Galaxy Watch 4 के बारे में। आप लोग को Galaxy Watch 4 कैसे लगे बात नीचे कमेंट बताना ना भूलो। वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.